Vivek Agnihotri के the vaccine war देखने गया यह सोच के कि भारत ने कोविड के खिलाफ जो सफलताएं हासिल की उसके बारे में बहुत कुछ दिखने को मिलेगा। ठीक है, एक्सेप्टेड, मान लेते हैं इस बात को कि कोविड ने सैकड़ों जिंदगियां बर्बाद की, हमारी अर्थव्यवस्था को तहस नहस कर दिया, हमारे मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की पोल खोल डाली दुनिया के सामने। इन सब चीजों से हम आज भी रिकवर ही कर रहे हैं। कुछ जगह कुछ सीख ली है, बहुत जगह हम सब कुछ भुला चुके हैं। लेकिन Vivek Agnihotri ना तो तीखे सवाल पूछेगा, ना तो सिस्टम को आड़े हाथ लेगा। ये तो मैं मानकर ही गया था। लेकिन भाई, पहले कुछ गलत कदम उठाने के बाद सरकार ने कैसे सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की मदद से देश और दुनिया भर में कोविशील्ड वैक्सीन पहुंचाया, शायद पिक्चर में यह दिखने को मिलता। या फिर कैसे भारत के मजबूत इम्यूनाइजेशन सिस्टम का इस्तेमाल करके पूरे देश को कितनी जल्दी वैक्सीनेट कराया गया, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया, पिक्चर में शायद वो दिखने को मिलता कि ये कैसे किया गया। लेकिन the vaccine war तो किसी और ही एंगल में निकल गया। Vivek Agnihotri के इस पिक्चर में विलेन कोविड नहीं है, बल्कि एक कौम है जिसे खामोश कराना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। Agnihotri facts को facts तो मानते नहीं, ये बात वो चौड़ से कहते हैं। याद है ना वो न्यूज लॉन्ड्री वाला इंटरव्यू?
Who said facts are facts?
और इसी फिलॉसफी के चलते उन्होंने the vaccine war में facts को सूली पर लटका दिया अपना नैरेटिव चलाने के लिए। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पिक्चर पिटेगी, जनता का कोई भरोसा नहीं है आज के डेट में, लेकिन ऐसे कुछ बड़े, कम से कम चार ऐसे बड़े झूठ है जिसपे vaccine war की नींव टिकी हुई है, चार पिलर्स टिके हुए हैं। उस झूठ के बारे में बात करना जरूरी है। उसके बाद आप पिक्चर देखो, पिक्चर फेंको, ये आपकी चॉइस है। देखो भैया, पहले ही मैं स्पॉइलर अलर्ट दे देता हूं, बहुत लोग मैंने गोडसे बन जाते हैं ये जानकर कि मैंने दो चार स्पॉइलर दे दिए हैं। लेकिन vaccine war देखने से पहले कुछ facts जानना बहुत जरूरी है। थोड़े स्पॉइलर ही सही, लेकिन फिर आप कम, कंपेयर कर पाओगे कि ये पिक्चर एक्चुअली फैक्ट बेस्ड है या ये केरला स्टोरी के तरह ही इसके आगे भी एक नोटिस सुप्रीम कोर्ट लगवाएगी कि this picture is based on hypothetical information. सबसे बड़ा झूठ, ये वैक्सीन बनाया किसने? और मैं सबसे बड़ा झूठ इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अस वर्सेस देम के नैरेटिव से ही पिक्चर चलता है और इस नैरेटिव को बनाने के लिए दिखाया गया है कि कोविड के प्रचंड से डील करने के लिए हमारे देश के ICMR, Indian Council of Medical Research और NIV, National Institute of Virology ने मिलके कोविड के खतरे को सबसे पहले पहचाना, फिर कोविड वायरस को आइसोलेट किया, फिर उसको टेस्टिंग की, एनिमल ट्रायल हुए, फिर ह्यूमन ट्रायल के माने लास्ट फेज पर आके प्राइवेट कंपनी bharat biotech के साथ हाथ मिलाया गया, वैक्सीन को मास प्रोड्यूस किया गया, लोगों को वैक्सीन दिया गया। लेकिन भारत के इस सफलता से, इस सक्सेस से जल भुन के इंटरनेशनल कंस्पिरेसी हैच की गई। WHO ने bharat biotech के इस कोवैक्सीन माने इंडिया के वैक्सीन को मंजूरी नहीं दी। देश के खिलाफ एंटी नेशनल मीडिया जो है वो सवाल उठाने लगा हमारे इंडिया माने bharat biotech के इस वैक्सीन के बारे में, और देश की गरिमा, देश के टॉप साइंटिस्ट को बदनाम किया गया। और कैसे icmr और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के साइंटिस्ट इन आरोपों का खंडन करते हैं, कैसे इस नैरेटिव को हराया जाता है, इस पिक्चर का एक बहुत अहम हिस्सा बनता है। लेकिन जब मैं हॉल में ये पिक्चर देख रहा था तो थोड़ा झटका सा लगा, आपको भी लगेगा अगर आपने कोविड काल में ICMR, national institute of virology, Bharat Biotech के बारे में कुछ भी पढ़ा हो, क्योंकि the vaccine war का सेंट्रल थीम जो है, जो आक्रोश है, जो गुस्सा है, जो थीम है, वो यही है कि कैसे ICMR, national institute of virology, हमारे reputed scientist, top scientist, government scientist द्वारा बनाया गया ये वैक्सीन, दुनिया के ये जो एंटी नेशनल्स हैं, ये जो एंटी, ये जो प्रो लेफ्ट मीडिया है, कैसे उन्होंने इसको नकार दिया ये बोल के कि इंडिया can not do it. अब अगर ये picture David Dhawan type action adventure fiction movie होती तो कोई बात नहीं, ठीक है भैया, सबने अपना अपना एक ख्याली पुलाव बना दिया, लेकिन ये पिक्चर तो क्लेम करती है ये facts पर बेस्ड है, देश के बारे में है, vaccine war के बारे में है। तो मूवी के बाद जाकर चेक किया, डबल चेक किया, ट्रिपल चेक किया, तो वैक्सीन तो icmr और एनआईवी ने बनाया ही नहीं भाई। तो हमारे देश के साइंटिस्ट की इज्जत और इज्जत की उछालने, इस पर सवाल कहां से आ जाता है? टाइम्स ऑफ इंडिया के ये 2021 का हेडलाइन देख लो, No technology transfer from Indian Council of Medical Research and National Institute of Virology. Covaxin is ours, says Bharat Biotech. चीख चीख कर bharat biotech ये अपने वेबसाइट पर लिखता है, न्यूज आर्टिकल्स पे लिखता है कि भैया ये वैक्सीन हमने बनाई है। अब पता नहीं क्यों vivek agnihotri हमारे जो टॉप साइंटिस्ट हैं उसको इसमें घसीट रहे हैं। और सुन लो, और ये मैं कोट कर रहा हूं, When we reached out to ICMR, NIV, we only reached out for the strain of the virus. कि भैया आपने, और ये बिल्कुल फैक्ट है कि, अ, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी ने आइसोलेट किया इस वायरस को, और ये बहुत जरूरी है अगर उसका आपको एंटीडोट या वैक्सीन बनाना है। There was no technology as such coming to the industry from the academic body at that point of time. We just needed our hands on the strain, and that is what we got from Pune. From there on, it was developed in-house. मैंने bharat biotech ने किया, completely funded in-house, पैसा हमारा, taken through all the testing, animal, toxicology and human testing. कौन कह रही है? Krishna Ella, chairperson of Bharat Biotech International. तो जहां पिक्चर बोल रही है कि ये सिर्फ लास्ट मोमेंट पर आते हैं और bharat biotech की कोई कॉन्वर्सेशन ही नहीं होती है, बात है कि कैसे भारत का अपमान किया, हमारे साइंटिस्ट का अपमान किया, हमारे देश का अपमान हुआ। फैक्ट यह है कि एक प्राइवेट कंपनी bharat biotech ने यह कोवैक्सीन बनाया था।
तो सवाल फिर bharat biotech पर उठता है, icmr, हमारे टॉप साइंटिस्ट, हमारे विरोलॉजिस्ट पर नहीं उठता है। लेकिन इसी चीज की 70% मूवी इसी चीज पर आधारित है। और bharat biotech शुरू से ही कंट्रोवर्सी में बाय द वे रहा है। bharat biotech का जो एप्लीकेशन था for regulatory approval of Covaxin, दिसंबर 2020 की बात कर रहा हूं, सबसे पहले जब उन्होंने कोशिश की थी, एफिकेसी डेटा तक नहीं था, यह बेसिक डेटा देना होता है अप्रूवल के लिए, वो नहीं था। उसके बाद ये जो पार्टिसिपेंट्स थे, ये जो ये जो कोवैक्सीन का क्लिनिकल ट्रायल हुआ भोपाल में, ये जो जो ट्रायल में जो ये लोग थे इस वैक्सीन के, उन्होंने कंप्लेन किया। उन्होंने कहा कि जो इन्वेस्टिगेटर्स हैं उन्होंने बताया तक नहीं कि हमें एक एक्सपेरिमेंट का हिस्सा बनाया जा रहा है। उन्होंने लगा कि एक वैक्सीनेशन ड्राइव चल रहा है तो हमें भी इंजेक्शन लग रहा है, उन्हें मालूम ही नहीं था कि वो गिनी पिग बने पड़े हुए हैं। उसके बाद उनको सारे डॉक्यूमेंट्स भी नहीं दिए गए थे, उनके कंसेंट डॉक्यूमेंट्स उनके पास नहीं थे। और उसके बाद आता है इंटरनेशनल कंस्पिरेसी। WHO ने क्यों रिजेक्ट कर दिया? क्योंकि WHO का एक फोर स्टेप प्रोसेस होता है, acceptance of manufacturers, expression of interest, इसे ईओआई कहते हैं। फिर प्री सबमिशन मीटिंग होता है WHO and manufacturer के बीच में, acceptance of a dossier for review होता है, उसके बाद असेसमेंट और फाइनल डिसीजन होता है। bharat biotech का जो कोवैक्सीन है वो फर्स्ट स्टेप में फेल हो जाता है। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट में ही आपके डिटेल्स इनकम्प्लीट होते हैं और इसे रिजेक्ट कर दिया जाता है। अब ये आपकी श्रद्धा पर है कि भाई इसे रिजेक्ट क्यों किया गया था, कि bharat biotech ने कुछ गड़बड़ की थी या फिर हमारे देश के खिलाफ एक कंस्पिरेसी है। और कंस्पिरेसी स्ट्रेच करती है जब ब्राजील सस्पेंड कर देता है 20 मिलियन कोवैक्सीन के डोजेस का ऑर्डर जो bharat biotech से ऑर्डर किया था, ब्राजील उसे सस्पेंड कर देता है क्योंकि bharat biotech ने की स्टेप्स जो लेने चाहिए थे इस वैक्सीन को बनाते समय वो नहीं लिए थे। Time and again bharat biotech के साथ प्रॉब्लम आते रहे हैं और इन चीजों को जब रेज किया गया है, खासकर कि मूवी में दिखाया गया है कि जब सवाल उठे हैं तो इससे दिखाया जा रहा है कि icmr, हमारे टॉप साइंटिस्ट, हमारे विरोलॉजिस्ट के खिलाफ एक षड्यंत्र रचा जा रहा है। ऐसा क्यों नहीं होता है कि दूसरे जगह फिर हमारे साइंटिस्ट का मजाक उड़ाया जाता है? जब हम चंद्रयान लॉन्च करते हैं और चांद तक पहुंचते हैं तो क्या हमारे इसरो के साइंटिस्ट का मजाक उड़ाया जाता है या दुनिया हमारे साथ चीयर करती है? ऐसा क्यों विक्टिमाइजेशन वाली फिलॉसफी पे हम रहते हैं कि अगर हमने कुछ गलत किया है तो शायद हमें इंटरनली भी देखने की जरूरत है। ऐसा क्यों कि जब भी कुछ स्पॉट आउट किया जाता है तो इसका मतलब है कि एक षड्यंत्र ही है। लेकिन vivek agnihotri ने इतना बड़ा झूठ क्यों बोला? bharat biotech के शेडी रोल को क्यों छुपाने की कोशिश करी? हमारे इंडियन साइंटिस्ट को विक्टिम कार्ड क्यों खिलवाया? उसके पीछे भी एक वजह है। मूवी का जो रियल विलन है, अरे भाई रियल विलन को फिर विलन भी तो बनाना पड़ेगा।
विलेन तक आते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने the vaccine war देखी है, देखने जा रहे हो, उसके बारे में सुना है, ट्रेलर देखा है, तो आपको क्या लगता है इस पिक्चर के परफॉर्मेंस, इस पिक्चर के टॉपिक, इसके नैरेटिव, इसके पेट्रियटिज्म के दम पे क्या the vaccine war Kashmir file से भी ज्यादा बड़ी पिक्चर बनेगी जो Vivek Agnihotri की पिच-, पिछली पिक्चर थी? In your opinion, will the movie Vaccine War have more box office collection than Kashmir Files by the 20th of October? देखिए, इन ओपिनियन के बदले आप अर्न तक कर सकते हो rewards via opinion trading platform Probo. Probo आज के हमारे Deshbhakt review के पार्टनर्स हैं। Probo पे आप अपने स्किल्स और एजुकेटेड नॉलेज को यूज करके अपने ओपिनियंस को यस या नो में शेयर करके इन्वेस्ट कर सकते हैं और सही होने पर आपको कैश रिवॉर्ड भी मिल सकता है। लेकिन इसमें दिमाग लगाना पड़ेगा, उसके बाद ही आंसर लगाना पड़ेगा। For example, ICC world cup में कौन जीतेगा, हमारी जीडीपी कितने प्रतिशत से बढ़ने वाली है इस साल, या फिर यूक्रेन रशिया के अनएंडिंग वॉर का सोल्यूशन कब और कैसे निकलेगा। ऐसे ही वर्ल्ड अफेयर्स, क्लाइमेट कंडीशन या जीके क्वेश्चंस मिलते हैं आपको Probo पे और उस पर ट्रेड करके आप पैसे अर्न कर सकते हो। Deshbhakt का सवाल on Probo today is, will the movie Vaccine War have more box office collection than Kashmir Files by the 20th of October? अगर आपका ओपिनियन सही निकलता है तो आप प्रॉफिट कमा सकते हो, जिसे आप बिना किसी हैसल पेटीएम, गूगल पे या कार्ड के द्वारा विड्रॉ भी कर सकते हो। Probo पर 10 मिलियन से भी ज्यादा लोगों ने अपने स्किल से प्रॉफिट अर्न किया है। तो लिंक मैंने Probo का डिस्क्रिप्शन, अ, में दिया हुआ है, डाउनलोड कीजिए और एक वेलकम बोनस भी पाइए। एनीवेज, अब आते हैं असली विलेन पर और दूसरा सबसे बड़ा झूठ कि भाई vaccine war का विलेन कौन है। अगर आप the vaccine war देखोगे तो आपको लगेगा कि मोदी सरकार बिल्कुल बेबस है, फॉरेन पॉलिटिक्स और ये जो डोमेस्टिक मीडिया है इनके स्कीम का शिकार बनी पड़ी हुई है, बेबस है ये सरकार, उनके सवालों से घिरी हुई है ये मोदी सरकार।
आप अपनी जेब में पर्स रखते हैं क्या? हम्म?
एडिटर बिहेव कर यार, अभी फिर कैंसिल हो जाएगा पूरा रिव्यू, चैनल डिलीट। हाँ, the vaccine war में असली विलेन है Rohini from the Daily Wire. आय हाय, कितना इनडायरेक्ट रेफरेंस है। अब Rohini from the Daily Wire के पास है फॉरेन कंपनीज का दिया हुआ एक टूल किट, और वो चाहती है कि सरकार आत्मनिर्भर वैक्सीन नहीं, इंटरनेशनल वैक्सीन पर निर्भर हो। माने हमारा देश लाचार रहे, हाँ, फॉरेनर्स के, अ, घुटने टेक दे उनके सामने, ऐसे ही पत्रकार होते हैं हमारे देश में, खासकर कि जो लेफ्टिस्ट पत्रकार होते हैं। और मूवी का एक अहम प्लॉट यह है कि कैसे नेशनलिज्म जीतता है और रोहिणी और द डेली वायर का जो वेस्ट बायस है वो हारता है।
असल जिंदगी में कितने कितनी ही प्रेस बाकी है सवाल पूछने के लिए। असल जिंदगी में कौन हमारे साइंटिस्ट को इस तरीके से डिसरिस्पेक्ट करता है, इंडिया कांट do it बोलता है। लेकिन मूवी में तगड़ा नैरेटिव बनाया गया है कि सवाल करने वाला हमारे देश के खिलाफ है, हमारे विकास, हमारी गति को रोकने की कोशिश कर रहा है। और इसीलिए हो सकता है कि फर्स्ट डे पर यह पिक्चर भले ही ना चली हो, लेकिन बाद में Kashmir Files की तरह यह पिक्चर भी काफी तूल पकड़ ले, क्योंकि इस पे भी अस वर्सेस देम का एक नैरेटिव बनाया गया है। बोलने के लिए यह एक बायो फिल्म है, साइंस और बायोटेक्नोलॉजी के बारे में है, लेकिन इसमें भी कूट कूट के अस वर्सेस देम भरा हुआ है। Line number 3, Indian vaccine versus foreign vaccine, इसमें भी अस वर्सेस देम बनाने की कोशिश की है और इसमें विलेन है WHO। WHO चाहती है कि इंडिया भी घुटने टेक दे फॉरेन वैक्सीन्स के सामने। ये सब क्या बनाने की कोशिश कर रही है, आत्मनिर्भर वैक्सीन मत बनाओ, तुम भी मॉडर्ना लो, तुम भी फाइजर लो, तुम भी एस्ट्राजेनेका लो। लेकिन कहीं ना कहीं पिक्चर ये भूल जाती है कि हमारे देश की सबसे बड़ी इंटरनेशनल सक्सेस भी रही है कि कितनी स्पीड से और कितनी सही तरीके से हमने एस्ट्राजेनेका को रेप्लिकेट किया। हमारी सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने फिर उसी एस्ट्राजेनेका को कोविशील्ड के नाम पर मास प्रोड्यूस किया और कैसे एक चीप रेट पर, बहुत ही सस्ते दाम पर पूरे देशवासियों को वैक्सीनेट कराया गया। और दूसरी जगह इंटरनेशनली भी हमने 100 से ज्यादा देशों में इसी को भेजा और इसी कोविशील्ड के वजह से हमें वैक्सीन मैत्री और हमें एक एक्चुअली वैक्सीन सेंटर बोला गया। और ये जो कोवैक्सीन है इसको सिर्फ इमरजेंसी अप्रूवल मिलती है इतनी मशक्कत करने के बाद, तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम इस डोमेस्टिक वैक्सीन में भी थी, इसके मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस पे थी, इस प्राइवेट कंपनी में bharat biotech में थी, लेकिन दिखाने की ये कोशिश की गई है कि ये सब फॉरेन वैक्सीन कंपनीज का किया धारा है और इसी ने हमें दबाने की कोशिश की है, ये इंडिया के खिलाफ काम कर रहे हैं। और एज I said, ये हो सकता है ये नैरेटिव बिक भी जाए। लाइन नंबर 4, और ये एक्चुअली हर्ट भी करता है कि किस तरीके से ये पिक्चर एकदम झूठ के बल पर चली जाती है और दिखाने की कोशिश करती है कि कैसे हमारी सरकार डे वन से रेडी थी। जब से चाइना में ये वायरस फैला था तभी से निगरानी चल रही थी और तभी से वैक्सीन की बातें भी होने लगी थी, तभी से प्रिवेंटिव कॉल भी लेना शुरू हो गया था। जबकि facts ऑन द ग्राउंड कुछ और ही है कि सरकार पहले सोती हुई ही पाई गई थी और उसके बाद ऑब्वियसली स्टेप्स तो जरूर लिए गए थे। तो ये जो stunning efficiency of the government है ये थोड़ा सा डाउटफुल है।
nana patekar जो कि icmr के हेड बनते हैं, वो प्रधानमंत्री से मिलने के बाद कहते हैं कि प्रधानमंत्री ने कहा है साइंस मस्ट विन, और साइंस की बात सुनी जाएगी और किसी की बात नहीं सुनी जाएगी। लेकिन फैक्ट तो यह है कि अगर प्रधानमंत्री ने कभी ऐसा कहा होता तो शायद अपने मंत्रीगण को भी यह बात बोलती, बोली होती, अपने पार्टी के लोगों को भी यह बात बोली होती, क्योंकि वो तो गौमूत्र और पापड़ के पीछे ही पड़े थे कि कैसे, आ, कोविड से निजात पाया जाए। अगर इतनी ही अलर्टनेस हमने पहले दिखाई होती जितना पिक्चर हमें बोलने की कोशिश कर रही होती है, तो फिर गंगा मैया में डेड बॉडीज फ्लोट नहीं कर रही होती। और इसी तरीके से इसको जो लीपा पोती करने की कोशिश की जा रही है कि कैसे साइंस जीती है, इस पिक्चर में बाय द वे साइंस को सेलिब्रेट किया है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, साइंस को सेलिब्रेट करना चाहिए। लेकिन हकीकत में क्या हो रहा है, हकीकत में आर एंड डी एक्सपेंसेस कहां जा रही है सरकार की, हकीकत में साइंस अवार्ड्स का क्या हो रहा है कि सरकार के जो मिनिस्ट्रीज हैं वो कह रहे हैं साइंस अवार्ड देंगे लेकिन पैसे नहीं देंगे साइंस अवार्ड में, तो साइंटिस्ट अपना ईएमआई कैसे भरेंगे, फॉर्मूले से भरेंगे क्या? और डेल्टा वेव पिक्चर में आता है और चले जाता है, भाई vaccine war है, सब कुछ चंगा सी दिखाना है, तो डेल्टा वेव में जो जिस तरीके से लोग मरे थे कीड़े मकोड़े की तरह, उसको कंप्लीटली पेपर ओवर किया जाता है। पिक्चर के पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज थी अगर एक्चुअली एक हार्ड लुक लेना था कोविड के ऊपर, कि कोविड आया उसके बाद लॉन्ग कोविड का क्या लास्टिंग इंपैक्ट क्या हुआ इन सारे वैक्सीन्स का, हमारे हेल्थ केयर सिस्टम क्या सुधरी या नहीं सुधरी, उस पर भी सवाल नहीं। एक बहुत बड़ा मिस, इंटरनल राइवलरी के चक्कर में, अपना नैरेटिव बनाने के चक्कर में, जो सवाल पूछ रहे हैं उनको कटघरे में लाने के चक्कर में जो सबसे बड़ा एक एस्पेक्ट था जो इस पिक्चर को इंटरनेशनल हिट बना सकती थी, वो था कि चाइना वायरस, वुहान का जो एस्पेक्ट था उसको अच्छे तरीके से इन्वेस्टिगेट ही नहीं किया गया कि चाइना का रोल क्या है। चाइना को इसमें कटघरे में ला सकती थी ये पिक्चर, लेकिन ये काम नहीं किया गया। ना कोई हार्ड क्वेश्चंस पूछे गए सरकार से, ना कोई हार्ड क्वेश्चंस पूछे गए चाइना से। अब जवान थोड़ी ना है ये पिक्चर जो सिस्टम पर सवाल उठाएगा। लेकिन तब भी थैंक यू Vivek Agnihotri, आप इस पिक्चर में बहुत कुछ और भी कर सकते थे जो आपने नहीं किया। आप तबलीगी जमात ला सकते थे इस पिक्चर में और उनको ब्लेम कर सकते थे कोविड के लिए, जो कि हमारे मीडिया ने काफी दिनों तक किया जब तक सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे केस को खत्म नहीं किया और पाया कि तब तबलीगी जमात को फालतू में ब्लेम किया गया है। तो वो वाला एंगल आप लाकर अस वर्सेस देम भी कर सकते थे, लेकिन वो नहीं किया। Thank you Vivek Agnihotri for the fact that आपने वुमेन्स कंट्रीब्यूशन को इतनी अच्छी तरीके से दिखाया इस पिक्चर में। और इसमें कोई डाउट नहीं है कि चाहे विरोलॉजी की बात हो, चाहे स्पेस साइंस की बात हो, इसरो की बात हो, icmr की बात हो, women have really led from the front. और ये चीज अच्छी तरीके से इस पिक्चर में दिखाई गई है कि हमारे इस वॉर अगेंस्ट कोविड, ये जो vaccine war है, इसमें वुमेन का कितना बड़ा रोल रहा है। तो that is of course credit to him. जो स्ट्रगल है साइंटिस्ट्स का, जो स्ट्रगल है डॉक्टर्स का, कि किस तरीके से वो घर नहीं जा पा रहे, उनके फैमिलीज रो रही हैं, वो बहुत अच्छी तरीके से दिखाया है। लेकिन जो गलतियां हुई हैं वो थोड़ा सा अगर और अच्छी तरीके से दिखा जाते हैं कि भैया किस तरीके से लोगों को बर्बरता से ट्रीट किया गया, जिस तरीके से ऑक्सीजन शॉर्टेज हुआ, जिस तरीके से सरकार सोती पाई गई। लेकिन हां, कंस्पिरेसी थियरीज बिकती हैं और हो सकता है इसी कंस्पिरेसी थियरी के चलते 300 करोड़ की पिक्चर ये फिर से बन जाए, क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग होगा इसका परफॉर्मेंस देखना। अभी कुछ ही दिन पहले जवान आती है, सुपरहिट बन जाती है, और जवान का जो सेंट्रल थीम था कि भैया सिस्टम से सवाल करो, और लोगों को यह बात पसंद आती है कि अनकंफर्टेबल क्वेश्चंस रेज किए गए हैं, सिस्टम से सवाल उठाए गए हैं। यहां the vaccine war में बिल्कुल उल्टा होता है कि जो सवाल कर रहे हैं उनसे पूछो वो सवाल क्यों कर रहे हैं, उनको सवाल नहीं करना चाहिए, वो जरूर फंडेड हैं इसीलिए वो सवाल कर रहे हैं। तो अब देखना है कि ऑडियंस इस पिक्चर को किस तरीके से ट्रीट करता है। क्या ऑडियंस भूल जाता है कि कोविड ने हमारे साथ क्या किया? क्या ऑडियंस सेलिब्रेट करने के मूड में है? और क्या ऑडियंस इस झूठ को एक्सेप्ट करेगी कि icmr और हमारे विरोलॉजिस्ट को खींचा जा रहा है, जबकि ये सारा जो उल्टा सीधा हुआ है, जो हमारे डोमेस्टिक वैक्सीन की बात है, वो bharat biotech ने किया है, हमारे सरकारी साइंटिस्ट्स ने उल्टा सीधा काम नहीं किया। क्या ऑडियंस ये बात समझ पाएगी? ये देखना काफी जरूरी होगा। Thanks to Probo for making this review possible. आपको क्या लगता है, क्या the vaccine war पिकअप करेगी और The Kashmir Files से भी ज्यादा बड़ी पिक्चर बनेगी बाय द ट्वेंटिएथ ऑफ अक्टूबर? आप भी अपने ओपिनियंस, आप भी अपने थॉट्स बता सकते हैं ऑन प्रोबो। डाउनलोड लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है, उसको भी जरूर ट्राई आउट करिएगा और अपने ओपिनियन से आप प्रॉफिट भी कर सकते हैं। Many thanks for watching, more episodes coming up.